सरदा हत्या कांड में आखरी मडर वाली रात में ऐसा क्या हुआ था जिसकी वज़े से विवाद इतना बढ़ गया कि आरोपी ने सरदा को मौत के घाट उतार दिया तो आईए जनते हैं पूरी सच्चाई आरोपी ने पूलिस को बताया कि हथ्या से पहले दोनों पार्टनर के बीच मुंबई से घर का समान सिप्ट करने को लेकर जगड़ा हुआ था इतना ही नहीं घर के खर्चे को लेकर भी आफताफ और सरदा की बीच जगड़ा हुआ था पुलिस की जाच में पता चला कि 18 माई का जगड़ा पहली बार नहीं हुआ था ये दोनों 3 साल से लड़ाई जगड़ा करते आ रहे हैं और साथ ही घर का खर्चा कौन उठाएगा और सामान लेकर कौन आएगा इस बात को लेकर आफताव काफी गुसे में आ गया और फिर सर्धा की गला दबा कर हत्या कर दी थी और उसके सरीर को 35 तुकडे में काट कर दिल्ली के अलग-अलग इलाके में फेक दिया था आरूपी को तब गिरफतार किया गया था जब दिल्ली पुलिस ने सर्धा के पिता बिकास वालकर के दोरा सरधा की गायब होने का सिकायद दर्ज कराई जांच शुरू की गई तो आरोपी ने जांच के सुरुआती दिनों में ही पुलिस को दोका देने की कोसिस की पुलिस को बताया कि 22 मही को ही सरधा घर छोड़ कर चली गई थी वो अपने साथ के ओल फोन लेकर गई थी मगर पुलिस ने जब जांच शुरू की तो फोन और उसके एकाउंट डिटेल खंगालने पर आरोपी की जूट पकड़ी गई और सब फच सामने आ गया जिसके बाद से ही पुलिस को एक से एक बढ़कर चोकाने वाली सच्चाई सामने आ रही है फिलाल दोस्तो इस केस को लेकर अपना राई कोमेंट में ज़रू बताना और हमारे चैनल को सब्क्राइब करना मत बूलना